हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है SikkuSports में और आज मैं आपके लिए एक न्यू वैकेंसी लेकर के आया हूँ। तो high court of Andhra Pradesh Amaravati की ये वैकेंसी है। नेम ऑफ पोस्ट यहाँ पे रहने वाली है आपकी court master and personal secretary, ठीक है, court master and personal secretary. Total vacancy यहाँ पे रहने वाली है 76, जिसमें से एक वैकेंसी जो है अपने Sports Person के लिए रिजर्व्ड है और ये डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है और यहाँ पर आपको जो है ऑफलाइन फॉर्म फिल करना है, ऑनलाइन फॉर्म नहीं है। और इसमें जो सैलरी पे स्केल जो रहने वाला है आपका पे स्केल वो रहने वाला है यहाँ पर मैं 57,100 से लेकर के 1,47,760 रुपीज़, ठीक है, ये आपका पे स्केल रहने वाला है। अब इसके आगे में हम इस वीडियो में पूरी बात करेंगे, जैसे क्वालिफिकेशन, एज लिमिट, कैसे Apply करना है, कहाँ फॉर्म भेजना है, किसके नाम से डीडी बनानी है, सारा कुछ इस वीडियो में बात करेंगे, तो लास्ट तक बने रहना। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और एक वीडियो को लाइक ज़रूर दीजिएगा, ताकि मैं आपसे मोटिवेट हो जाऊं एक लाइक से, और आने वाले जो भी वीडियोस रहेंगे सही समय पे आप तक मिलते रहेंगे। अगर आप Sports Person हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, ये चैनल आपके लिए सही रहेगा और आपको अच्छी जानकारी और ऑथेंटिक जानकारी स्पोर्ट्स कोटा से रिलेटेड हमारे चैनल पे ज़रूर अपडेट होती है। तो ठीक है, चलते हैं हम आगे notification में। तो मैंने अभी आपको पे स्केल बता दिया है, तो नीचे में आएंगे तो हम वैकेंसी पोजीशन बात करेंगे। तो यहाँ पर देखिए टोटल तो मैंने पहले ही बताया था 76 टोटल वैकेंसी है, जिसमें से 22 वुमेंस के लिए रिजर्व्ड है। अब यहाँ पर ओपन के लिए जो है 28 वैकेंसी है, उसमें से 12 वैकेंसी जो है वुमेंस के लिए, और, अ, ओपन के लिए एक वैकेंसी जो है OH के लिए, यानी फिजिकल हैंडीकेप के लिए एक वैकेंसी है, और ये स्पोर्ट्स के लिए जो यहाँ पर में एक वैकेंसी रिजर्व्ड है, एक्स सर्विसमैन के लिए है। बाकी यहाँ लोकल कास्ट दी गई है पूरे EWS है, BCA, B, BCA D, BCE, ठीक है, और यहाँ पे SC ST के लिए भी रिजर्वेशन दिया गया है, वैकेंसी जो है रिजर्व दी है। यहाँ पे नेम ऑफ पोस्ट आप पढ़ सकते हो, पहले भी बताई मैंने, court master, uh, and personal secretary, ठीक है। तो ये पोस्ट रहने वाली है और ये नंबर ऑफ पोस्ट मतलब 76 वैकेंसीज में से किस तरह से वो डिवाइड हुई और एक वैकेंसी जो है स्पोर्ट्स के लिए आई। तो आपका पहला क्वेश्चन रहेगा कि इसमें किस गेम के लोग Apply कर सकते हैं और कहाँ-कहाँ से लोग Apply कर सकते हैं। देखो यहाँ पर ऑल ओवर इंडिया से सब लोग Apply कर सकते हैं, पर, अ, काफ़ी लोग Apply क्यों नहीं करना चाहते इसमें, क्योंकि देखो आंध्र प्रदेश में जो है लोकल लैंग्वेज तेलुगु होती है। अगर आप दिल्ली, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब से हो तो वहाँ का कैंडिडेट यहाँ आकर के फॉर्म नहीं फिल करता है। तो अगर आप Interested हो तो फिल कर सकते हो, आप एलिजिबल हो, ठीक है। सिर्फ लैंग्वेज प्रॉब्लम की वजह से लोग यहाँ पर Apply नहीं करते। और दूसरा कोई ये नहीं है, आपकी एग्ज़ाम भी यहीं होगी, जॉब लोकेशन भी यहीं होता है, मतलब पूरा रीलोकेटेड अपने को यहीं होना पड़ेगा अगर आप भर्ती होते हो तो।
तो आप सोच समझ के फॉर्म भरिए, एक Vacancy है और इसमें किस गेम के लोग Apply कर सकते हैं, तो इसमें ऑल गेम्स के तो नहीं Apply कर सकते, यानी कि जो मिनिस्ट्री को रजिस्टर्ड होते हैं गेम्स, जैसे 64 गेम्स जो है मिनिस्ट्री ने अप्रूव दिया है अभी आ, कि सभी स्पोर्ट्स कोटा के लिए एलिजिबल है, पर ये स्टेट गवर्नमेंट की जॉब है। तो यहाँ पर में क्या होता है, अपने अपने स्टेट में कुछ परसेंटेज की Vacancy दी जाती है हर नॉर्मल रिक्रूटमेंट में। जैसे महाराष्ट्र में फाइव परसेंट मिलता है और राजस्थान में दो परसेंट कोटा मिलता है सभी रिक्रूटमेंट में। अब आ, आप पंजाब चले जाओगे तीन परसेंट मिलता है, हरियाणा चले जाओगे तो वहाँ पे अब जो भी परसेंट मिलता होगा तो उनके हिसाब से मिलता है। तो सभी में अपने अपने हिसाब से जो है परसेंटेज के हिसाब से Vacancy मिलती है, नॉर्मल में भी स्पोर्ट्स कोटा। अब यहाँ बात आती है गेम, किस गेम के लोग Apply कर सकते हो। देखिए आपको अगर गेम जानना है, गेम की लिस्ट जानना है, तो मैंने इस वीडियो में गेम की लिस्ट नहीं बताई है। क्यों नहीं बताई? क्योंकि यहाँ पर मैं कोई गेम की लिस्ट बताई नहीं गई है और ना ही उन्होंने गवर्नमेंट रूल दिया गया है कि इस रूल के हिसाब से हम भर्ती करेंगे स्पोर्ट्स के लिए। अगर वो रूल नंबर दिया होता तो मैं आप तक ज़रूर वो रूल का पूरा पीडीएफ आप तक बता देता कि ऐसा ऐसा है। तो यहाँ पर आपको पता कैसा करना है, आप गूगल में सर्च करिए Indian Olympic Association. Indian Olympic Association जैसे ऑफिशियल वेबसाइट आएंगी सामने, तो उसमें आपको अबाउट में जाना है। अबाउट में जाने के बाद आपने जो है मेंबर्स पे क्लिक करना है। तो मेंबर्स में आपको जितने भी इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन से एफिलेट और रिकॉग्नाइज्ड गेम है वहाँ पर में नाम आएंगे सभी के। आर्चरी आ जाएगा आपको, एथलेटिक्स दिखेगा, कबड्डी का दिखेगा, archery kabaddi federation of India, फिर all India football federation, hockey India, ठीक है, रोइंग दिखेगा। फिर जो जो भी गेम्स जो है वहाँ पे एफिलेटेड रहेंगे वही गेम के प्लेयर इसमें Apply कर सकते हैं, ठीक है। और दूसरा जो है ऑल इंडिया इंटर यूनिवर्सिटी का सर्टिफिकेट चलता है, एस जी एफ आई चलता है, पर वहाँ पे जो गेम लिस्ट होती है और फेडरेशन के नाम होते हैं उन्हीं गेम्स के लोग Apply कर सकते हैं, ठीक है। जैसे नए गेम अभी जो ऐड हुए हैं, शूटिंग बॉल हो गया, फिर टेनिस बॉल क्रिकेट, फिर टैग ऑफ वॉर और और कुछ काफ़ी गेम्स है, जैसा पोलो साइकिल, फिर विंटर गेम्स है, काफ़ी गेम्स जो है ऐसे ऐड हुए वाले हैं अभी नए जो मिनिस्ट्री ने अप्रूवल दिया है। तो उन लोगों ने उन उन गेम्स को जो है ओलंपिक्स में नहीं लिया है अभी। जिस दिन ओलंपिक्स में आ जाएगा तो आप अपने स्टेट की जो है दो परसेंट, तीन परसेंट, पाँच परसेंट की जो Vacancy आती है उसमें आप बिल्कुल Apply कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका मैंने कन्फ्यूजन जो दूर कर दिया है कि आपको सही फेडरेशन कैसे पता करना है। सही फेडरेशन आपको दो जगह से पता चलता है, एक ministry of youth and sports affair, इसकी वेबसाइट से आपको जो सेंट्रल गवर्नमेंट में जो जॉब में फॉर्म फिल कर सकता है तो वहाँ से पता चलेगा, और जो स्टेट गवर्नमेंट में जो अप्रूव्ड होते हैं गेम तो वो वाले आपको इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन से पता चलेगा। और तीसरा एक रास्ता है कि अगर आप जो भी स्टेट से हो उस स्टेट की Vacancy आई तो उस स्टेट में जो ओलंपिक एसोसिएशन होता है, जैसा आप महाराष्ट्र में हो तो महाराष्ट्र ओलंपिक एसोसिएशन में जो एफिलिएटेड यूनिट्स होंगे फेडरेशन एसोसिएशन के नाम, गेम के भी नाम होते हैं, तो वही गेम का सर्टिफिकेट जो है वैलिड होता है जॉब्स के लिए, ठीक है। तो ये स्टेट जॉब्स का था। गवर सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब का तो मैं हमेशा आपको लिस्ट भी बता देता हूँ। तो हम चलो आगे बढ़ते हैं इसके बारे में, Vacancy के बारे में। तो यहाँ पर क्वालिफिकेशन और एज लिमिट क्या लगेंगी वो बताता हूँ। तो थोड़ा नीचे में आना है आपको <clears throat> इस पीडीएफ में, यहाँ पर आपको क्वालिफिकेशन देखेंगे। तो क्वालिफिकेशन देखिए, यहाँ पर वे आपको डिग्री चाहिए किसी भी यूनिवर्सिटी से जो यूजीसी से अप्रूव्ड हो, आर्ट, साइंस या कॉमर्स, किसी भी एक स्ट्रीम से आपने अगर ग्रेजुएशन पास आउट किया है तो आप बिल्कुल इसमें Apply कर सकते हैं। पर प्लस इसमें आपको दो सर्टिफिकेट लगते हैं, एक शॉर्ट हैंड का सर्टिफिकेट लगता है जिसको स्टेनो बोलते हैं, और तीसरा जो लगता है आपको टाइपिंग का सर्टिफिकेट, ठीक है, ठीक है। देखो यहाँ पे पूरा लिखा है इन्होंने, यहाँ पर ये 180 W P M speed in English short hand, short hand जो होता है स्टेनोग्राफर, स्टेनो का कोर्स होता है वो वाला। और अगर आपके पास 180 की स्पीड नहीं है तो 150 वाली भी स्पीड चल जाती है। तो ये एक हो गया। और इसके बाद दूसरा यहाँ पर मैं दिया है कि आपको जो है forty five, forty five words per minute, ठीक है, ये वाला थर्टी फोर्टी जो होता है इंग्लिश में, इंग्लिश में फोर्टी की स्पीड चाहिए आपकी, जैसा टाइपिंग के इसमें। तो ये वाला टाइपिंग और स्टेनो दोनों का सर्टिफिकेट साथ में चाहिए और बेसिक कंप्यूटर का नॉलेज चाहिए आपको पूरा। तो ये तीनों चीज़ आपके पास है ग्रेजुएशन के साथ में, तो आप बिल्कुल इसमें Apply कर सकते हैं अगर आपके पास इसमें से नहीं है। देखो क्योंकि ये नॉर्मल Vacancy है, यहाँ पर मैं तीन तीन चार चार साल से बच्चे तैयारी करके एग्ज़ाम देते हैं, ठीक है। तो एग्ज़ाम तो नहीं होने वाला है आपका, यहाँ पे स्किल टेस्ट यही होगा शॉर्ट हैंड। अब मेरे को तो इतना पता है कि अपने ग्रुप से शॉर्ट हैंड Sports Person नहीं है, पर कोई कोई रहते हैं कि जो लोग अपने स्टेट के कोटा के लिए जो है कोई गेम कर लेता है, कोई भी गेम में स्टेट की टीम से नेशनल खेलने चले जाते हैं, तो ऐसे रहते हैं कुछ प्लेयर, पर प्योर Sports Person होता है वो स्टेनो और टाइपिंग बहुत कम प्लेयर मिलते हैं, ठीक है। तो ये आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन है। आपको पास आउट चाहिए, मार्कशीट आ रही है, ऑनलाइन रिजल्ट आ गया, ऐसा नहीं, आपकी हार्ड कॉपी जो होती है मार्कशीट की पूरी पास आउट की, वो वाली आपके हाथ में चाहिए, ठीक है, नहीं तो फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है, ऑफलाइन फॉर्म है। अब यहाँ पर मैं नीचे में आते हैं, हम एज लिमिट की बात करते हैं तो आपको एज लिमिट यहाँ पे 18 से 42 साल, 42 ईयर्स तक आप Apply कर सकते हो। S C S T O B C से है तो एज रिलैक्सेशन मिलेगा 5 साल का, और 10 साल का जो है अगर आप फिजिकल हैंडीकेप हो तो आपको 10 साल का जो है यहाँ पर में एज रिलैक्सेशन मिलता है। Sports Person है तो 5 साल का मिलता है, ठीक है, एज रिलैक्सेशन। और रिजर्वेशन के यहाँ पे रूल्स दिए गए हैं, तो ये रूल्स आप पढ़ सकते हो। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ से जा करके आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। आपको साथ में डॉक्यूमेंट्स क्या क्या भेजने हैं, देखो डॉक्यूमेंट्स आपको एक फॉर्म रहेगा, पीडीएफ में रहेगा, इस पीडीएफ में तो नहीं है, अलग से आपको फॉर्म मिल जाएगा।
एक फ़ोटो जो है आपको फॉर्म पे पेस्ट करनी है, गैजेटेड ऑफिसर से उसको अटेस्टेड कराना है गैजेटेड। और दो फ़ोटो जो है आपके एक फॉर्म के अंदर में आपको एडमिट कार्ड का पेज मिलेगा, उस एडमिट कार्ड में दो रहेंगे, एक original admit card, duplicate admit card. तो ओरिजिनल वाले पे एक फ़ोटो पेस्ट करनी है, डुप्लीकेट पे एक, ठीक है, दोनों पे एक एक फ़ोटो पेस्ट करनी है, यानी तीन फ़ोटो लगेंगे आपको। फिर साथ में आपको ये सारे डॉक्यूमेंट्स भेजने हैं, फ़ोटो कॉपीज़ पूरे झेरॉक्स भेजनी है आपको, इसमें से कुछ ओरिजिनल नहीं भेजना है, यहाँ पे सिर्फ आपको ओरिजिनल भेजनी है। आपकी डीडी डिमांड ड्राफ्ट जो होती है वही ओरिजिनल जाती है साथ में। बाकी यहाँ पर मैं आप पूरा पढ़ सकते हो। एक्स सर्विस मैन है तो डिस्चार्ज बुक लगता है। अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो, दिल्ली हरियाणा कहीं पोस्टेड हो सेंटर में, आप स्टेट में आना चाहते हो अपने, तो वहाँ से एनओसी लेकर के आप इसमें फॉर्म भर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे नीचे में सिलेक्शन प्रोसेस दिया गया है, स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन। तो यहाँ पर देखो आपकी टाइपिंग टेस्ट होगी और शॉर्ट हैंड की जो स्किल की टेस्ट होती है वही टेस्ट होती है, ठीक है। दो टेस्ट होंगे आपके। उसके बाद जो है शॉर्ट लिस्ट करने के बाद वो इंटरव्यू के लिए बुलाएंगे आपको। उसमें से जो क्वालिफाई होता है शॉर्ट हैंड और टाइपिंग की टेस्ट जो क्वालिफाई होगा वो इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। और यहाँ पर मैं आपके डेट दिए गए हैं कि जैसे यहाँ पर मैं उन्नीस ग्यारह को जो है आपका टेस्ट हो जाएगा, एग्जामिनेशन स्किल टेस्ट। उसके बाद और आपकी ये जो इंटरव्यू रहेगा पच्चीस ग्यारह दो हज़ार बाईस को आपका इंटरव्यू रहेगा, ठीक है। फिर ये होने के बाद रिज़ल्ट भी वो जल्दी डिक्लेयर कर देंगे, जैसा तीस ग्यारह को वो रिज़ल्ट वेबसाइट पे जो है हाई कोर्ट ऑफ आंध्र प्रदेश की ऑफिशियल वेबसाइट पे रिज़ल्ट पब्लिश करेंगे। आप नेक्स्ट लास्ट ईयर का नहीं, लास्ट ईयर छः महीने पहले ही भर्ती हुआ था, उसका रिज़ल्ट आप चेकआउट कर सकते हो। उसका रिज़ल्ट भी लगाया और उसी रिक्रूटमेंट में जो है फॉर्म भी है, वो वाला फॉर्म भी आप सेंड कर सकते हो, पर वेबसाइट पे अभी फॉर्म अवेलेबल नहीं है, लास्ट ईयर रिक्रूटमेंट का ही है। अगर पाँच छः दिन हो रहे हैं अपलोड नहीं हो रहा है फॉर्म, तो वो वाला फॉर्म आप प्रिंट आउट करके फिल कर सकते हो, ठीक है। एग्ज़ाम फ़ीस आपको यहाँ पे लगने वाली है थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। थाउजेंड रुपीज़ जो है आपकी यहाँ पर में एग्ज़ाम फ़ीस लगने वाली है। डिमांड ड्राफ्ट बनानी है आपको, ठीक। अगर आप S C S T candidate हो, एक सर्विसमैन हो, तो आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ जो है फ़ीस लगेंगी, ठीक। यहाँ पर मैं पूरा लिखा है, आप डिमांड ड्राफ्ट बना सकते हो एस बी आई से, डी डी बना सकते हो। ये एस बी आई का उन्होंने नंबर दिया है, I F C code, और किसके नाम से बनानी है आपको यहाँ पर मैं पूरा लिखा है, तो ये पूरा पढ़ के आप इस नाम से जो है डी डी बना सकते हैं। और इसको आपको ऑफलाइन भेजना है, ठीक है। ऑफलाइन का जो है मैंने लास्ट डेट बताई नहीं, अभी बताऊंगा आपको। यहाँ पर मैं रीज़न दिए गए हैं कि आपको फॉर्म अगर अगर आपका रिजल्ट रिजेक्ट होता है, ये कारण दिए गए, इन कारण की वजह से आपका फॉर्म जो है रिजेक्ट हो सकता है, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिए, ठीक है। ऑफलाइन फॉर्म भेजना है, मैंने पहले ही बताया। लास्ट डेट आपकी रहने वाली है ट्वेंटी टू अक्टूबर शाम के पाँच बजे तक आपका फॉर्म इनके ऑफिस में पहुंच जाना चाहिए। ऑफलाइन जो एनवलप लेते हो वो एनवलप के ऊपर में अच्छे से लिखा रहना चाहिए, application for the post of, यहाँ पर मैं लिखा है कोर्ट मैटर, तो ये मैटर नहीं है, ये मास्टर है, ठीक है, ये स्पेलिंग मिस्टेक हुई है यहाँ पर मैं, तो आप इसको मास्टर लिख देना, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक जो है एनवलप पे लिखना है आपको पूरा, ये वाला जो है आपका एनवलप पे लिखा रहेगा, मेन एनवलप होता है उसके ऊपर में। और आपका डिमांड ड्राफ्ट आपने ओरिजिनल साथ में भेजनी है और साथ में दो छोटे एनवलप जिस पे आपका नाम, एड्रेस, मोबाइल नंबर लिखा रहना चाहिए और तीस तीस रुपये का पोस्टल स्टैम्प, पोस्टल स्टैम्प यानी टिकट होता है जो पोस्ट ऑफिस में मिलता है, पाँच रुपये, दस रुपये, बीस रुपये ऐसे करके वो आपको तीस रुपये दे देगा बना करके, वो पेस्ट करना है। और वहाँ पर मैं टू लिख के अपना नाम, आपका पूरा एड्रेस, गली मोहल्ला number, district, state, pin code, mobile number, सारा कुछ डिटेल डालना है, ताकि उसमें से दो बार आपको कॉल लेटर आएगा। एक बार आपके टाइपिंग टेस्ट के लिए आएगा, टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई होने के बाद आपको दूसरा लेटर जो आएगा उसी में आएगा, वो आपको इंटरव्यू के लिए बुलाएंगे। तीसरा लेटर तो वो भेज देंगे अगर आपका सिलेक्शन हुआ तो, ठीक है। तो ये चीज़ है इसमें। अगर आपका फिर भी कोई डाउट है और आपको भेजना कहाँ है, किस एड्रेस पे भेजना है आपको, देखो फॉर्म इस एड्रेस पे जो है आपको फॉर्म भेज देना है यहाँ पर मैं, ठीक है। High court of Andhra Pradesh, Amaravati, district Guntur, ठीक है। ये पिन कोड है उसका five five triple two three nine, ठीक, बाईस के पहले आपको वहाँ पे पहुँच जाना चाहिए फॉर्म, ठीक। ये फॉर्म का एड्रेस है कहाँ पे भेजना है। और अगर आपका फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आप बिल्कुल कमेंट कर सकते हो। इस notification को आप डाउनलोड करिए, आप आपके हिसाब से पूरा अच्छे से पढ़िए। फिर भी अगर आपको समझ में नहीं आता तो आप कमेंट करिए, ज़रूर कमेंट करना ताकि मैं आपका उसका रिप्लाई दे सकूं। और जो व्यूवर्स हमारे चैनल पे पहली बार आए थे उन्होंने अभी तक अगर हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करिए, स्पोर्ट्स कोटा रिक्रूटमेंट के नाम से है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है टेलीग्राम का। अगर वो वर्क नहीं करता है तो आपने करना क्या है, आप टेलीग्राम में आ सकते हो, टेलीग्राम में आ जाना है। टेलीग्राम में आने के बाद आपको स्पोर्ट्स कोटा रिक्रूटमेंट सर्च करना है, तो आपको ये ग्रुप दिख जाएगा। इस ग्रुप में आप ज्वाइन होइएगा और अपने दोस्तों को भी बोलिए ताकि उन तक जो है स्पोर्ट्स को, स्पोर्ट्स कोटा की जो भी वैकेंसी आती है, यहाँ पर मैं स्पोर्ट ट्रायल, छोटी छोटी अपडेट जो एग्ज़ाम की डेट हो गई, एडमिट कार्ड हो गया, सारी कुछ यहाँ पर जानकारी मिल जाती है। अपने ग्रुप में सभी स्टेट के प्लेयर्स है तो सभी तरह से अपने यहाँ पे जानकारी मिलती है। अपने दोस्तों को भी बोलो, अगर कोच है आपके कोई तो उनको भी जुड़िए, कोच की भी वैकेंसी आती है। और अभी जो है फ़िलहाल में इनकम टैक्स बेंगलोर का वैकेंसी आ रखा है, पर उसका फॉर्म अभी पब्लिश नहीं हुआ है और ना ही ऑफिशियल notification पब्लिश हुआ है, सिर्फ पेपर कटिंग आ रखी है। और एसएसबी का भी अभी तक कुछ आया नहीं है, जल्दी उनका आ जाएगा तो मैं अपने ग्रुप में आपको अपडेट कर दूंगा, ठीक है। Thank you for watching my video. मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में।